चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA bhadauria Indian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ खांसी जुकाम और कफ का घरेलू इलाज। दोस्तों, जब खांसी जुकाम हो जाता है तो फिर आपको अंग्रेजी दवाइयाँ फ़ायदा नहीं करती हैं, घरेलू इलाज ही फ़ायदा करता है। जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ वीडियो में, ये मैंने एक बनाया है नुस्खा। इस नुस्खे से आप जब खांसी जुकाम या कफ वाली खांसी है, कफ यानी बलगम जमा हो गया है, तो आप अगर इसको ले लेंगे तो आपका जमा हुआ छाती में जमा हुआ सारा बलगम बाहर और एक दिन में ही आपकी खांसी अच्छी हो जाएगी इसको लेने से। तो चलिए इसको मैंने कैसे तैयार किया मैं आपको बताती हूँ वीडियो में। दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे बादाम। बादाम आप लोग जानते हैं सर्दियों में वैसे ही फ़ायदा करता है। बादाम की तासीर होती है गर्म, तो हमें यहाँ पे छिलके वाले ही बादाम लेने हैं इस तरीके से। मैं यहाँ पे पांच बादाम ले रही हूँ। आज की जो मैं रेमेडी आपको बता रही हूँ इसको आप स्टोर भी कर सकते हैं आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है और ये ख़राब भी नहीं होता है। तो चलिए अब इसमें दूसरा इंग्रेडिएंट्स हमें लेना है दो सूखे खजूर यानी कि छुआरा। अब इसके हम बीज निकाल देंगे इस तरीके से। दोस्तों, आज का नुस्खा बहुत ही ज़्यादा गजब का है और इसको आप ज़रूर ट्राई करना। आप देखेंगे मात्र आपको एक दिन में आराम मिलेगा। आपको किसी भी प्रकार किसी प्रकार की जुकाम, खांसी या बलगम जमा हो गया छाती पे तो आप इसको प्रयोग करिए, ये बिल्कुल एक दिन में आपको अच्छा कर देगा। तो चलिए यहाँ पे इसके मैंने बीज निकाल दिए हैं, तो यहाँ इस बाउल में मैं डाल दूँगी इन बादामों को, पांच बादामों को। और अब इसमें मैं डाल दूंगी दो खजूर, जो मैं खजूरों के जो बीज निकाले थे, तो मैं दो खजूर डाल दूंगी सूखे हुए। अब इनका हमें बनाना है पाउडर। तो चलिए मैं पाउडर बना करके आती हूँ। तो ये देखिए मैंने इनको ग्राइंड ग्राइंड कर लिया है, यानी कि पाउडर बना लिया है, आप देख सकते हैं। आज का जो नुस्खा है ये टेस्टी भी है, साथ ही साथ और आरामदायक है और बहुत जल्दी फ़ायदा करने वाला नुस्खा है। तो चलिए अब हमें क्या करना है, सबसे पहले लेना है अदरक। अदरक को यहाँ पे मैंने अच्छे से धो लिया है, क्लीन कर लिया है और धोने के बाद में इसका हमें छिलका नहीं उतारना है। तो अब हम अदरक को हम कद्दूकस कर लेंगे इस टाइप से, यानी कि हमें अदरक का जो है जूस चाहिए। आप चाहें तो ग्राइंड कर सकती हैं, अदरवाइज़ आप इस तरीके से निकाल दें, क्योंकि थोड़ा सा अदरक कहाँ ग्राइंड होगा, तो आप इस तरीके से निकाल लें। ये भी प्रोसेस बहुत अच्छा है। अब मैं इसका जूस निकाल लूँगी इस तरीके से। मैंने सारे अदरक के इससे कद्दूकस किए हुए अदरक को ले लिया हाथ में और इस तरीके से हम इसका जूस निकाल लेंगे। बहुत आसान विधि है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है इसमें और जूस भी निकल आता है बड़े आराम से, आप देख सकते हैं।
जूस निकल आया है। अब जो आप जब जूस निकाल लें अदरक का, आप चाहे तो पेस्ट बना करके भी जूस को निकाल सकती हैं। तो अब इसका मैंने जूस निकाल लिया है। अब जो ये बची हुई अदरक है, इसको हम चाय वगैरह में यूज कर लेंगे, फेंकेंगे नहीं। अब इसके बाद हमें क्या करना है, एक लेना है भगोना यानी कि पैन। यहाँ पे मैंने स्टील का बर्तन लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे इस अदरक के जूस को। अब इसके बाद में हमें इसमें डालना है थोड़ा सा पानी। पानी का मतलब आधा कप पानी आप इसमें ऐड कर दें। अब इसके बाद में आपको मैं बताती हूँ आपको क्या करना है। चलते हैं हम किचन की ओर और, और किचन पर हम गैस पर हम इसको उबाल लेंगे, यानी कि खोलने के लिए इसको रख देंगे। और इसको हमें मात्र मध्यम आंच पर ही बनाना है, स्लो आंच पे, सिम आंच पर। अब इसमें जो हमने यहाँ पे बनाया था पाउडर, यानी कि जो बादाम का और सूखे खजूर का पाउडर बनाया था, अब इसमें हम डाल देंगे। दोस्तों ये नुस्खा बहुत ही ज़्यादा गजब का है, बहुत ज़्यादा गजब का है और मैं इसको हर सर्दियों में बना करके रख लेती हूँ ताकि किसी को भी जुकाम खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो गई है तो मैं फटाफट से दे दूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चाहे रात को प्रॉब्लम है, ज़रा सा खिला दोगी तुरंत आराम मिल जाएगा। खांसी अगर हो रही बहुत भयंकर तो तुरंत आराम मिलेगा। आप इसको ज़रूर यूज करके देखना। तो ये देखिए इसको हम खोलने देंगे सिम आँच पर। अब इसके बाद में इसमें हमें ऐड करना है थोड़ा सा गुड़। तो मैं थोड़ा सा गुड़ को फोड़ लूँगी, यानी कि पाउडर बना लूँगी इसको थोड़ा सा, बस ऐसे ही फोड़ लूँगी, मतलब आप ऐसे ही डाल दे तब भी पक जाए, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे देखिए मैंने पाउडर कर लिया है। तो करीबन पाउडर के हिसाब से गुड़ का आप दो चम्मच समझ लिए, दो दो चम्मच आपको गुड़ डालना है। तो इस तरीके से आप इसको गुड़ डाल करके इसमें और इसको चला दीजिए अच्छे से। दोस्तों वीडियो पूरा देखिएगा, इसमें अभी और चीज़ें भी ऐड करनी है। आज का जो नुस्खा है इसको आप जब बनाएंगे तब आप खुद देखेंगे इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। और जब इसको यूज करेंगे, जब इसको आप खाएंगे तब भी ये बहुत अच्छा टेस्टी लगता है, क्योंकि मैं तो हर साल बना लेती हूँ सर्दियों में। तो ये देखिए ये अच्छे से पकने लगा है और उबलने लगा है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट, यानी कि काला नमक। अगर आपके पास, हमेशा कमेंट आता है कि मैम काला नमक क्या होता है, कहाँ मिलता है, तो दोस्तों यहाँ पे एक रीज़न है, अगर आपके पास काला नमक नहीं है, ब्लैक सॉल्ट नहीं है, तो आप अपना जो सफ़ेद नमक जो घर में खाते हैं सब्जी वगैरह में, वो नमक डाल दें, लेकिन इसमें थोड़ा सा नमक ज़रूर ऐड करें, एक दो पिंच, ज़्यादा नहीं, एक दो चुटकी आपको इसमें नमक डालना है। तो आप सादा वाला भी नमक इसमें यूज कर सकते हैं। अब इसके बाद में हमें इसमें डालनी है हल्दी। हल्दी हम बिल्कुल थोड़ी सी डालेंगे, बिल्कुल थोड़ी सी, मात्र एक, आप ऐसे समझ लीजिए चौथाई चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालनी है। अब इसमें हल्दी पाउडर डालने के बाद में इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको पकने देंगे हम।
इसको मात्र हमें ज़्यादा टाइम नहीं पकने देना है, मात्र मुश्किल से एक दो, एक या दो मिनट इसको पकाना है बस सिम आँच पर, क्योंकि इसमें मात्र मैंने आधा कप पानी यूज किया था। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक दो मिनट तक इसको पका लिया है और ये हमारा जो होम रेमेडी है बन करके तैयार हो गया है। मैं गैस का फ्लेम कर दूंगी बंद। तो ये लीजिए दोस्तों, ये सर्दी खांसी और कफ के लिए बिल्कुल रामबाण उपाय है। इसको जब आप यूज करेंगे, ट्राई करेंगे, तभी आपको इसका फ़ायदा नज़र आएगा। आप जब इसको एक बार ही ट्राई करेंगे तभी से आपको फ़ायदा हो जाएगा, चाहे कितनी ही भयंकर आपको जुकाम हो, खांसी हो या कफ जमा हो, सारा कुछ। अगर कफ जमा है तो कफ सारा बाहर निकल जाएगा इसके खाने से। अगर आपके कफ वाला जुकाम हो तो ये इसको जब आप खाएंगे तो ये कफ को पिघलाएगा और पिघला करके बाहर निकालने में मदद करेगा। दोस्तों दोस्तों जब कफ निकल जाता है तो खांसी ऑटोमेटिक ख़त्म होने लगती है और जुकाम भी अपने आप से ख़त्म होने लगता है। तो अब आपको खाना कैसे है, अगर आप किसी छोटे को दे रहे हैं तो आप इस तरीके से एक चम्मच सुबह, एक चम्मच दोपहर और एक चम्मच शाम को दें। यदि आप किसी बड़े बूढ़े को दे रहे हैं तो आप इसी टाइप से दो चम्मच सुबह, दो चम्मच दोपहर और दो चम्मच शाम, तीनों टाइम आपको लेना है। और इस काढ़े को जब आप यूज करेंगे तो आपको गुनगुना ही यूज करना है। आप देखेंगे दो दिन में आपकी कितनी भी भयंकर जुकाम हो या कफ हो, कफ भी निकल जाएगा। कफ तो आपका पहले दिन से ही निकलेगा, पहले दिन से जब पहली बार ही खाएंगे तभी से आपका कफ निकलेगा। छाती में जमा सारा बलगम ये निकाल देगा पिघला करके। तो दोस्तों इसको आप ट्राई करना और इसको आप स्टोर कर सकते हैं पंद्रह दिन के लिए, पंद्रह दिन से ऊपर बिल्कुल नहीं। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलती हूँ वीडियो साथ, तब तक के लिए नमस्कार।